सब्सक्राइब कीजिए Priya's DIY channel को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए मेरे फ्यूचर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है।
Hi friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। दोस्तों, आज मेरे इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूं एक आसान और इफ़ेक्टिव तरीका जिसके 15 दिनों के लगातार यूज़ से जेंट्स अपने उम्र से पहले झड़े हुए बाल या फिर ganjepan se chutkara पाकर नए बालों को रीग्रो कर सकते हैं। साथ ही फीमेल्स अपने बालों को रैपिडली ग्रो करके लंबा कर सकती है। इसके साथ साथ आज की मेरी इस प्याज की रेमेडी से आप अपने डैंड्रफ से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं और हेयर थिनिंग या फिर हेयर लॉस जैसी प्रॉब्लम्स हैं तो उसे भी इजीली क्योर कर सकते हैं। प्याज के रस की मदद से बालों को फिर से रीग्रो किया जा सकता है, ये तो आपने सुना और शायद देखा भी होगा। प्याज के रस में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होती है जो कि बैक्टीरियाज को किल करके स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, जिससे हेयर लॉस की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। साथ ही प्याज में हाई अमाउंट में सल्फर पाया जाता है जो कि हेयर ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी केराटिन नामक प्रोटीन के लिए जाना जाता है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो प्याज को पील करके उन्हें इस तरह से छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसे फूड प्रोसेसर की हेल्प से ग्राइंड करके इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लिया है। आप हो सके उतने मेरी तरह रेड Onions का यूज़ करें, क्योंकि रेड Onions में मौजूद सल्फर फास्ट हेयर ग्रोथ तो प्रमोट करता ही है, साथ ही इसमें Onions की स्मेल भी काफ़ी कम होती है। नेक्स्ट हमें चाहिए एक एलोवेरा की लीफ। प्याज के रस के साथ दोस्तों अगर हम एलोवेरा जेल को मिक्स करते हैं तो इसके बेनिफिट्स तो बढ़ते ही हैं, साथ ही प्याज का रस स्कैल्प में तेज़ी से एब्जॉर्ब होता है जिससे वो अपना काम करना शुरू कर देता है। एलोवेरा में प्रोटीन, विटामिन ए, बी ट्वेल्व और सी पाया जाता है जो कि स्कैल्प को नरिश करके ड्राइनेस को दूर रखने के साथ हेल्दी सीबम को प्रोड्यूस करता है, जिससे बालों को बढ़ने में काफ़ी मदद मिलती है। तो यहाँ पर मैंने फ्रेश एलोवेरा की लीफ से कुछ इस तरह से जेल अलग कर लिया है। आप चाहें तो मार्केट में अवेलेबल बिना केमिकल और आर्टिफिशियल कलर वाला रेडीमेड एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि बालों में ऑयल लगाना भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना बालों की हेल्थ को मेंटेन करने के लिए बालों की देखभाल करना। इस प्रोसेस में प्याज के रस की मदद से आने वाले नए बालों को मजबूत बनाने के लिए ऑयलिंग करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसलिए हफ्ते में एक से दो बार बालों में हेयर ऑयल ज़रूर यूज़ करें। मैं यहाँ पर ऑलिव ऑयल ले रही हूँ क्योंकि ऑलिव ऑयल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन ई हेयर REGROWTH करने के साथ ड्राई और इची स्कैल्प की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है, जिससे बालों में शाइन और स्मूथनेस बनी रहती है। तो अब इन तीनों चीज़ों को वन बाय वन आप किसी बॉटल या फिर कंटेनर में शिफ्ट कर लें, जिससे इस हेयर टॉनिक को यूज़ करने में हमें आसानी हो। इस हेयर रीग्रो टॉनिक को आपको हर ऑल्टरनेट डे या फिर हफ्ते में तीन से चार बार अपने स्कैल्प या फिर बॉल्ड पैचेस को कॉन्सेंट्रेट करके लगाना है और कम से कम दो घंटों के लिए इसे लगाए रखना है।
इसके रेगुलर एप्लीकेशन के दो वीक्स के अंदर आप अपने बॉल्ड पैचेस पर नए बालों को ग्रो होते हुए देख सकेंगे। साथ ही जिन्हें हेयर फॉल की प्रॉब्लम है वो भी अपने हेयर फॉल को कंट्रोल होते हुए देख पाएंगे। और इस टॉनिक को आप सात से दस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। बस ध्यान रहे कि हर बार के यूज़ के बाद इसे आपको फ्रिज में रख के स्टोर करना है। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की प्याज के रस से ganjepan se chutkara पाने की रेमेडी। जाने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके सोशल मीडियाज़ पे शेयर करें। साथ ही वीडियो रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरा आने वाला एक भी वीडियो आप मिस ना करें।